दोस्तों, गाय को ये चीज खिलाने से सबसे जल्दी लोग धनवान क्यों हो जाते हैं? आखिर इस चीज में ऐसा क्या चमत्कार है जिसे गाय माता को खिलाने पर करोड़पति कभी न कभी बन ही जाते हैं? दोस्तों, यकीन मानिए, मैंने भी इसी उपाय को अपनाया है और आप भी जरूर अपनाएं और देखें अपना कल बदलते हुए। दोस्तों, गाय को परम पूज्य सर्वश्रेष्ठ माना गया है। शास्त्रों में इसकी महिमा का बखान है। हमारे हिंदू धर्म में गाय का महत्व सबसे अधिक माना जाता है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार गाय माता के शरीर के अंदर करीब 33 करोड़ देवी देवताओं का वास एक साथ होता है। यही वजह है कि गाय की लोग पूजा करते हैं। सिर्फ गाय की पूजा करने से 33 करोड़ देवी देवताओं की पूजा करने का फल अवश्य मिलता है। ऐसे में आज हम आपको कुछ ऐसे चमत्कारी उपाय बताने वाले हैं जिसे मैंने भी अपनाया है। लेकिन याद रहे, ये काम करने से पहले मन में गलत भावना मत रखना, लालच में ये उपाय कभी मत करना। बस आपको ये चमत्कारी उपाय करते जाना है और आप देखेंगे धीरे-धीरे आपकी सभी परेशानी दूर हो जाएगी। दोस्तों, यकीन मानिए, गाय को ये चीज खिलाने से आज मैं भी बहुत खुश हूं। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, ये काम मैं हमेशा करता हूं। अक्सर आप गाय माता को रोटी खिलाते हैं, लेकिन हमेशा याद रखना, रूखी सूखी रोटी खिलाने से कोई लाभ नहीं होने वाला। इसके साथ आप मिष्ठान भी रखें, क्योंकि मिष्ठान के बगैर ईश्वर को भोग ही नहीं लगता। शास्त्रों में मिष्ठान का बड़ा ही महत्व है। दोस्तों, अब जानते हैं उपाय। किसी भी दिन किसी भी समय घर की बनी पहली रोटियां यानी 21 रोटियां लेना है। अब उसमें ना के बराबर थोड़ा-थोड़ा देसी घी लगाना है और थोड़ा गुड़, 5 मोती चूर के लड्डू और 5 लौंगे, आधा चम्मच मिश्री, इन सभी चीजों को एकत्रित कर लें और इन सभी सामग्री को रोटी में लगाकर और अपने माथे से चूमकर गाय माता को खिला दें। लेकिन याद रखना, आपको मांगना कुछ नहीं है, बस अपना काम करते रहना है। ऐसा आप महीने भर में 2 से 4 बार करें या इस उपाय को हमेशा भी कर सकते हैं। ऐसे में आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपके सभी बिगड़े काम पूरे हो जाएंगे। आपकी नौकरी भी तुरंत लग जाएगी, दुर्घटना से बचेंगे, कर्ज खत्म हो जाएगा, बीमारियां घर में नहीं आ सकती। ऐसे में पति पत्नी का जीवन भी सुख में बीतता है। दोस्तों, यकीन मानिए, ये उपाय इतना शक्तिशाली है कि आज मैं बहुत खुश हूं और ये उपाय मैं भी हमेशा करता रहता हूं। लेकिन याद रहे, लालच के चलते इस उपाय को कभी मत करना। गाय की सेवा और उसे भोजन खिलाने से सभी देवी देवता प्रसन्न होते हैं और उनकी सीधी नजर आप पर होती है। दोस्तों, सुबह सुबह गाय के दर्शन करना भी मंगलकारी माना जाता है।
सपनों में गाय का आना भी एक सुखी जीवन को दर्शाता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं सभी देवी देवताओं की कृपा आप पर बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर लिखें जय गौ माता। गौ माता आपके सभी बिगड़े कार्य पूरे करे। जय माता रानी। गौ माता के लिए एक लाइक तो बनता है।